पहलवान vinesh phogat और Bajrang Punia के कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष और वर्तमान अध्यक्ष दोनों पहलवानों पर जमकर बरसे। कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष brijbhushan sharan singh, जो शुरू से ही पूरे आंदोलन को राजनीति से प्रेरित बताते आ रहे थे, वो एक बार फिर से अपनी बात दोहराते हुए नजर आ रहे हैं कि देखिए वही हुआ जो हमने कहा था। महिला पहलवानों के यौन शोषण के आरोपों का सामना कर रहे पूर्व अध्यक्ष brijbhushan sharan singh ने कहा कि वही हुआ है जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा, vinesh phogat और Bajrang Punia चाहते थे।
तो मैंने पहले दिन कहा था कि ये खिलाड़ियों का आंदोलन नहीं है, इसके पीछे कांग्रेस है, विशेष करके भूपेंद्र हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा, प्रियंका जी, राहुल जी, ये कांग्रेस का आंदोलन है। और आज ये बात सच साबित हुई कि इस पूरे आंदोलन में या हमारे खिलाफ जो षड्यंत्र हुआ इसमें कांग्रेस शामिल थी और जिसको लीड भूपेंद्र हुड्डा कर रहे थे।
छह बार सांसद रहे brijbhushan sharan singh ने हरियाणा की जनता से अपील भी की। उन्होंने कहा कि ये लोग महिलाओं के सम्मान के लिए नहीं बैठे थे, बल्कि अपनी राजनीति के लिए बेटियों का इस्तेमाल कर रहे थे।
इन हरियाणा की जनता को मैं कहना चाहता हूँ कि भूपेंद्र हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा या बजरंग या विनेश, ये लड़कियों के सम्मान के लिए नहीं बैठे थे। इनके इस घटना से हरियाणा की बेटियों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है। उसके जिम्मेदार हम नहीं हैं, उसके जिम्मेदार भूपेंद्र हुड्डा हैं, दीपेंद्र हुड्डा हैं और ये आंदोलनकारी हैं।
कांग्रेस ज्वाइन करने के बाद पहलवान Bajrang Punia ने कहा कि हम लोग कांग्रेस में इसलिए आए क्योंकि बीजेपी से भी हमने समर्थन मांगा था, महिला सांसदों को हमने पत्र लिखा था, लेकिन उस वक्त कोई हमारे साथ नहीं आया, जबकि कांग्रेस पार्टी बिना किसी शर्त के हमारे साथ में खड़ी थी। इस पर कुश्ती संघ के वर्तमान अध्यक्ष संजय सिंह ने कहा है कि ये लोग कुश्ती के राहु केतु हैं, ये लोग पूरी कुश्ती को खा गए।
ये और कांग्रेस, ये दोनों कुश्ती के लिए राहु केतु हो गए और राहु केतु होकर के ये कुश्ती को खा गए, ओलंपिक ईयर में खा गए। ये जिस जिस मुहिम को लेकर के चले थे उस मुहिम में ये सफल रहे और पहलवान भी उसमें अपने सफल रहे। इनको राजनीति करनी थी, हम तो शुरू से करें कि इनको राजनीति करनी है, ये जा करके अपनी राजनीति करें। सात आठ पॉइंट पहले दिन से कहा गया था और वो सारे चीज सही हो रहे हैं।
संजय सिंह ने भी कहा कि जो बातें कुछ इन लोगों के प्रदर्शन के दौरान शुरू में ही कही गई थी वो बातें सारी सच होते हुए नजर आ रही हैं। ये पूरा आंदोलन जो है वो राजनीति से प्रेरित है। जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने brijbhushan sharan singh, जो कि तब कुश्ती संघ के अध्यक्ष थे, उनके कार्यकाल की तारीफ की, कुश्ती संघ के कार्यशैली की तारीफ की, वैसे ही विरोधी खेमा सक्रिय हो गया। दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा, कांग्रेस के लोग सक्रिय हो गए और उन्होंने ओलंपिक ईयर में पहलवानों को राजनीति के मैदान में उतार दिया, जिससे ओलंपिक खेलों में भारत का नुकसान हुआ।
पूरा आंदोलन कांग्रेस के इशारे पे हो रहा था और उसके पूरे करता धरता थे दीपेंद्र हुड्डा, हुड्डा फैमिली पूरी हरियाणा से इसकी चिंगारी लगाई गई और यह इस धरने की नींव उसी दिन पड़ गई थी जिस दिन हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष brijbhushan sharan singh की बड़ाई अपने उससे किया था कि कुश्ती सुरक्षित हाथों में है और पिछले 12 साल में कुश्ती को इन्होंने जो बढ़ाया था और यह ओलंपिक ईयर था, ये सब एक ये षड्यंत्र इसलिए भी किया गया कि ओलंपिक में कुश्ती के चार या छः, चार पांच मेडल जो आने वाले हैं, आंदोलन करके उस मेडल को भी डिस्टर्ब किया गया।
संजय सिंह ने कहा कि प्रदर्शनकारी खिलाड़ी शुरू से ही राजनीति चाहते थे और ये लोग राजनीति में जब आ गए हैं तब ये लोग कांग्रेस के भी किसी काम के नहीं हैं। उन्होंने खुद को राजनीति से अलग रखने वाली महिला पहलवान sakshi malik को भी दगा कारतूस बताया। सुनिए संजय सिंह ने क्या कहा।
हमारे हिसाब से इनका ये न किसी काम के हैं, न कहीं ये नहीं कांग्रेस को कोई फायदा पहुंचा सकते हैं। कांग्रेस अपने उसमें सफल रही और बाकी किसी काम के नहीं हैं। अब बाकी अब उसमें क्या लड़ाई जारी रखेंगे, उनको आप पर वो भी जाके ज्वाइन कर लें, वो भी तो उसी नेक्सस में शामिल थी, उसी कांग्रेस के नेक्सस में वो भी शामिल थी। हाँ, उनको सम, कांग्रेस को समझ में आया कि एकदम दगा कारतूस है, इसलिए उसको कांग्रेस ने उनको टिकट नहीं दिया है, नहीं तो उनको वो भी उसी का, काकस में शामिल है। ये मत समझिए कि वो अलग से कहीं है। ये सब मिलकर के कुश्ती को बर्बाद किए हैं, ये तीनों और कांग्रेस, ये मिलकर के कुश्ती को बर्बाद किए हैं।
पहलवानी का अखाड़ा छोड़ राजनीति के अखाड़े में उतरे पहलवानों का भविष्य क्या होगा, ये तो अब जनता के हाथ में है। लेकिन इस पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। बने रहिए LokmatHindi के साथ।